Taqriro के प्रोग्राम तो हम देखते हैं कि हर शहरों में महीने में कम से कम दस प्रोग्राम तो होते ही हैं। मस्जिदों में भी दीनी बातें होती है, बेशक दुनियावी बातें नहीं होना चाहिए, लेकिन कानूनी इल्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज। तो इसीलिए दस में से कम से कम एक प्रोग्राम भी अगर से सर legal awareness के रिगार्डिंग हो तो कैसा हो?
देखिए, मैंने APCR के तारुफ़ में सबसे पहली बात ये कही कि भाई APCR के दो बुनियादी काम है, एक Legal Awareness है और दूसरा लोगों का तहफ़्फ़ुज़ है। तो Legal Awareness की बात जो है तो मैं आपके सामने बैठा, आप मेरे सामने बैठे, सिर्फ यहाँ तक की नहीं है। Legal Awareness में हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम बनते हैं, हम वर्कशॉप लेते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल का, स्टेट लेवल का, नेशनल लेवल का, और नीचे स्तर पर जाकर भी हम वर्कशॉप लेते हैं, लोगों को कानून की अहमियत और क्या क्या आपके राइट्स है वो सारी चीज़ें समझाते हैं।
qanooni jankari ना होना ये बहुत बड़ी कमज़ोरी है, ख़ासकर हमारे मुस्लिम समाज के लिए। तो APCR नाम का एक संगठन है जिसकी शाखा अकोला में भी है और nagpur में भी है और इसके अलावा दिगर कई शहरों में है। APCR की टीम से जुड़े हुए advocate shoeb inamdar sir, अ, advocate shoeb inamdar sir इस वक्त हमारे साथ है। तो शोएब भाई, APCR के माध्यम से आप लोग कानूनी मदद करते हैं, तो मैं जानना चाहूँगा आपसे कितना ज़रूरी है कि आज के इस दौर में qanooni jankari हर मुसलमान को खासकर ज़रूर हो कि उसके क्या-क्या राइट्स है, क्या-क्या कानूनी अधिकार है।
मैं तो ये समझता हूँ कि जो हमारी बुनियादी ज़रूरतें हैं, रोटी, कपड़ा, मकान, तो उसमें आप एक ये ऐड कर लीजिए कि कानून का इल्म हासिल करना उसी जैसा है कि हमारी जो है तो बुनियादी ज़रूरत के हिसाब से। अगर आपको इस देश में अगर रहना है और अगर आपके राइट्स वायलेट ना हो तो आपको ज़रूरी है कि आप कानून का इल्म हासिल करें, ख़ास तौर से कॉन्स्टिट्यूशन का। देखिए, हम बोलते हैं कि ये देश में कम्युनलिज़म बहुत है और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें आती हैं हमारे जहन में, लेकिन मैं ये बोलता हूँ कि इस देश का कोई भी लोग कम्युनल हो जाए, लोग कम्युनल हो जाए, हुकूमत कम्युनल हो जाए या फिर ग्रुप के ग्रुप कम्युनल हो जाए, लेकिन अभी तक के हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कम्युनल नहीं हुआ है। कॉन्स्टिट्यूशन वही है जो उन्नीस सौ बावन में जो नाफिज हुआ था, आज भी वही है, उसमें कोई ख़ास चेंजेस नहीं हुए हैं। तो हमको अभी भी कॉन्स्टिट्यूशन पे भरोसा रखने की ज़रूरत है और उस कॉन्स्टिट्यूशन का इल्म हासिल करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन का इल्म नहीं है, हमारे पास जो है तो जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो डायरेक्शंस आते हैं, जो पुलिस को डायरेक्शन दिए जाते हैं, जो हुकूमत को डायरेक्शन दिए जाते हैं, उसका इल्म हमारे पास नहीं है। जैसे डी के बासु के अरेस्ट के बारे गाइडलाइन हमारे पास है कि किस तरह से अगर एक पुलिस वाले को अरेस्ट करना है तो क्या-क्या उसके गाइडलाइन होना चाहिए। अर्नेश कुमार का जो जजमेंट है हमारे सामने, वो हमको उसका मुताला करना चाहिए। इतना मौका नहीं है कि उसकी तफसीलात में मैं आपके सामने जाऊँ। तो अगर आप ये थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ लेते थे तो मैं समझता हूँ कि वो जो ग्रुप जमा था कम्युनल राइट्स का, मतलब जो जिसको कम्युनल राइट्स बनाया गया है, तो अगर वो अर्नेश कुमार का और ये डी के बासु के जजमेंट को पढ़ रहे पढ़ लेते थे, उसका इल्म होता था, तो शायद इतने लोग एक जगह जमा नहीं होते थे।
तो कोई भी चीज़ करने के लिए, कोई भी चीज़ हम कर डालते हैं, उसका इल्म हमारे पास नहीं रहता। तो ज़रूरी है कि कोई भी चीज़ से बचने के लिए, अब आप ये देखते होंगे कि वकील जो रहता है वो कोई भी गुनाह करने को दस बार सोचता। क्यों सोचता? क्योंकि उसको मालूम है कि इसका परिणाम क्या होने वाला है। अगर मैं ये एक्ट करूँ तो मैं कौन से कानून के हिसाब से फंसूँगा। तो उन पर बहुत सारे केसेस कम होते हैं। हम बोलते हैं कि पुलिस वाले उनसे घबराते हैं, उनको कानून का इल्म रहता है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन वो कुछ करते नहीं है। आम आदमी कर डालता, उसको समझता कुछ नहीं। तो इसलिए भी ज़रूरी है कि वो कानून का इल्म हासिल करे ताकि वो चीज़ों से बचे। इल्म हासिल करेगा तो उसको नॉलेज होगा, वो थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल रहेगा और कोई भी चीज़ या या कई और गुनाह हो रहा है, कोई अगर काम ख़राब हो रहा है या कोई गुनाह हो रहा है या किसी किस्म का एक्ट हो रहा है जो हमारे संविधान के ख़िलाफ़ है, जो हमारे इंडियन कानून के ख़िलाफ़ है, तो उसको रोकने की भी कोशिश करेगा।
तकरीरों के प्रोग्राम तो हम देखते हैं कि हर शहरों में महीने में कम से कम दस प्रोग्राम तो होते ही हैं। मस्जिदों में भी दीनी बातें होती है, बेशक दुनियावी बातें नहीं होना चाहिए, लेकिन कानूनी इल्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज। तो इसीलिए दस में से कम से कम एक प्रोग्राम भी अगर से सर Legal Awareness के रिगार्डिंग हो तो कैसा होगा?
देखिए, मैंने APCR के तारुफ़ में सबसे पहली बात ये कही कि भाई APCR के दो बुनियादी काम है, एक Legal Awareness है और दूसरा लोगों का तहफ़्फ़ुज़ है। तो Legal Awareness की बात जो है तो मैं आपके सामने बैठा, आप मेरे सामने बैठे, सिर्फ यहाँ तक की नहीं है। Legal Awareness में हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम बनते हैं, हम वर्कशॉप लेते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल का, स्टेट लेवल का, नेशनल लेवल का, और नीचे स्तर पर जाकर भी हम वर्कशॉप लेते हैं, लोगों को कानून की अहमियत और क्या क्या आपके राइट्स है वो सारी चीज़ें समझाते हैं। और इसके अलावा हमने APCR ने ये भी कोशिश की है कि जो धार्मिक स्थल है, चाहे मस्जिद हो, मंदिर हो या कोई भी और हो, तो समझो एक मस्जिद है और मस्जिद में हमने इमाम साहब से बाकायदा ये कोशिश की कि आप जो है तो कानून की अहमियत पे गुफ्तगू करें, या फिर जो मुस्लिम वकील है, जो जिसका पहरावा दाढ़ी वगैरह का हो, टोपी का हो, तो वो आकर जो है तो जो खुतबे का जो जुमा खुतबे में जो बयान होता है उसमें आप Legal Awareness के बारे में बताएं, Legal Awareness की कि फंडामेंटल राइट्स आपके क्या है, हम्म, आपको C R P C, I P C, evidence, ये क्या क्या चीज़ें, वो सारी चीज़ें बताएं। हमने ये भी इसका प्रयास करें और कर रहे हैं, और बहुत सारी मसाजिद में हमने की है महाराष्ट्र की, अहमदनगर हो और इसके अलावा उस्मानाबाद हो, अकोला हो, तो ये मस्जिदों में हमने कोशिश की है और आगे भी हम करने वाले हैं। तो इसमें क्या होता है कि किसी भी किस्म का ख़र्च नहीं होता है, पब्लिक बहुत सारी जमा होती है और ख़ास तौर से वो पब्लिक जमा होती है जिनको कुछ नॉलेज नहीं रहता है, है? वो ज़्यादा पब्लिक हमारे पास रहती है और जिनको ज़रूरत रहती है। तो इतनी हज़ार दो हज़ार पब्लिक, आप बड़े से बड़ा वर्कशॉप और लाखों रुपए खर्च करने के बावजूद भी आपको इतनी पब्लिक नहीं मिलती। तो हम यहाँ पर भी कोशिश कर दिए। इसके अलावा फिर स्कूल है, ग्यारहवीं बारहवीं टेन, अब क्राइम का ग्राफ तो बहुत बढ़ गया, स्कूल के बच्चों में ज़्यादा बढ़ गया है। पास्को के मैटर कितने आ रहे हैं आप देख रहे होंगे, तो तीन सौ छिहत्तर के मैटर आ रहे हैं। इसके अलावा फिर किसी के साथ ज़्यादती हो जा रही है। तो ये चीज़ें हम सोच रहे हैं कि भाई हाई स्कूल से लेकर तो जूनियर कॉलेज, सीनियर कॉलेज में वहाँ पर भी हमको रेडीमेड बच्चे मिलते हैं।
तो ये ये माँ बाप की नज़र में तो बहुत कम रहते हैं, स्कूल में ज़्यादा रहते हैं, तो वहाँ भी हम कोशिश करते हैं कि वहाँ जाए और कानून पर एक लेक्चर दें, तो वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हर स्कूल में हम ये कोशिश करते हैं, तो हर जगह होता है ये सारी चीज़ें।